हेलो एवरीवन, आज है 21 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Syncom Formulation के बारे में। देखिए, छोटा सा फार्मा शेयर है ये, तकरीबन साढ़े दस रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है और हल्की सी तेज़ी आई है आज, लेकिन शुरुआती दौर में यहाँ पर भी बड़ी गिरावट थी, लेकिन एक झटके में जैसे ही मार्केट क्लोज होने वाला था ये अच्छी खासी तेज़ी दिखाकर ये क्लोज हुआ है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Syncom Formulation के बारे में क्या करना चाहिए, मतलब यहाँ पे खरीदने का मौका है कि नहीं और किस तरीके से यहाँ पर ट्रेड करना चाहिए। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, Syncom Formulation के बारे में अगर आप मेरे चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो पिछले डेढ़ साल से मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन रही है। एक महीने में ही ये 58% तक दौड़ गया था, साढ़े छः रुपये से साढ़े बारह रुपये तक पहुंच गया था ये, लेकिन अब धीरे धीरे टूट रहा है, प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, ये आप कह सकते हो। मेरी यहाँ पर तब से बाइंग की रिकमेंडेशन है जब से ये शेयर एक रुपये का भी नहीं था। जब ये पचहत्तर पैसा अस्सी पैसा के ऊपर ट्रेड कर रहा था तब से मेरी यहाँ पर बाइंग की रिकमेंडेशन है। एक साल पहले की मैं बात करूँ, इस साल में भैया 660% का ग्रोथ है यहाँ पर। आप देखिए, डेढ़ रुपये से भी कम कीमत का शेयर था, लेकिन इसके पैटर्न को आप समझिए। आप देखेंगे तो तेजी आएगी, दौड़ता जाएगा, दौड़ता जाएगा, दौड़ता जाएगा, लेकिन उसके बाद लंबे समय के लिए ये शेयर कंसोलिडेट होगा और धीरे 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 टूटता जाएगा। और जो रिटेल, और यहाँ पे होता क्या है कि रिटेल इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो इस लेवल पर आकर भैया अपना जो पेशेंस है उसको खो देते हैं और फिर बेच देते हैं वो। लेकिन उसके बाद दोबारा ये दौड़ना शुरू करेगा, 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 तीन चार गुना पांच गुना पैसा बना के देगा ये। लेकिन उसके बाद ये कंसोलिडेट होता रहेगा कुछ महीनों तक, कंसोलिडेट होता रहेगा ये, कुछ हफ्तों तक कंसोलिडेट होगा ये, लेकिन उसके बाद दोबारा ये दौड़ना शुरू करेगा। अब ये कंसोलिडेट हो रहा है, हो सकता है कि शायद थोड़ा और कंसोलिडेट हो जाए ये, हो सकता है कि ये शायद आठ या नौ रुपए के आसपास भी पहुंच जाए, लेकिन फिर वहां से बाइंग के मौके बनेंगे। इस तरीके से थोड़ा बहुत नीचे जाएगा, लंबा वक्त बिताएगा, फिर धीरे दोबारा दौड़ने के लिए तैयार हो जाएगा ये। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो मैंने हमेशा दो ही पेनी स्टॉक को रिकमेंड किया था। अगर आप दो साल डेढ़ साल से मेरे चैनल को देख रहे हो तो एक था ट्राइडेंट, ट्राइडेंट चार रुपए के आसपास ट्रेड करा था, आज चालीस का हो गया है वो। और सिनकॉम, ये एक रुपए से भी कम कीमत का शेयर था, ये बारह रुपए के लेवल को छू कर आया है और अभी भी साढ़े दस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। और मैंने हमेशा कहा है कि ये वो शेयर है जहां पर आपको ट्रेडिंग नहीं करनी है, यहां पर आप इन्वेस्टमेंट करो, कुछ क्वांटिटी खरीद लो और फिर भूल जाओ इसको। और जब भी अगर ये टूटता है तो थोड़ी और क्वांटिटी को एवरेज कर लो लॉन्ग टर्म के लिए। इस इस कंपनी में लॉन्ग टर्म का गेम होना चाहिए। कंपनी की मैं बात करूँ, ये वेबसाइट है और देखो इसके बारे में कई बार बता चुका हूँ, कई बार मैं दिखा चुका हूँ कि कंपनी क्या क्या काम करती है, क्या क्या इनके सर्जिकल में भी इनके कई सारी, देखिए छोटी छोटी जो चीज़ें होती है अस्पताल में ऑपरेशंस के लिए इस्तेमाल की जाने वाली छोटी छोटी चीज़ें, ठीक है, तो वो चीज़ें बनाने का काम ये कंपनी करती है, चाहे वो सर्जिकल टेप हो, कॉटन ईयरबड्स हो, सीरिंज इंजेक्शन की अगर हम बात करें तो ये सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हैं। ग्लव्स की बात करें हम, ठीक है, वो ग्लव्स बनाती है ये कंपनी। कई सारी और चीज़ें भी है, एक नहीं कई सारी प्रोडक्ट है इनकी। कफ सिरप से लेकर भैया कई सारी चीज़ें कंपनी बनाती है, विटामिन की दवाइयों से लेकर बहुत कुछ। तो कंपनी छोटी ज़रूर है, लेकिन छोटी कहना सही नहीं होगा। फॉर्मुलेशन की बात करें और भी कई सारी चीज़ों की अगर हम बात करें तो कंपनी कई सारी चीज़ें यहाँ पर बनाती है और आने वाले वक्त में भी मुझे लगता है कि कंपनी और अच्छे से अपना काम कर सकती है। पैकेजिंग मटेरियल की अगर हम बात करें तो कंपनी वो भी बनाती है। एल्यूमिनियम फॉइल की अगर हम बात करें, ट्यूब वगैरह की बात करें, बोतल वगैरह की बात करें भैया जिसमें कप सिरप वगैरह आती है, वो सारी चीज़ें बना। कार्टन की बात करें जिसमें दवाइयाँ पैक की जाती है, वो ये कंपनी बनाती है। छोटी छोटी जो रबर स्टॉपर की बात करें, वो सारी चीज़ें ये कंपनी बनाती है। और कंपनी मेरे हिसाब से ये तो भैया बात हो गई इनके एक एक्सपोर्ट वाले की। डोमेस्टिक की अगर हम बात करें तो डोमेस्टिक में भी कंपनी बहुत अच्छा प्रोडक्ट इनका है, क्रेटस लाइफ केयर। और यहाँ पर भैया न्यूट्रिशियस की अगर हम बात करें तो अलग अलग प्रोडक्ट कंपनी बनाती है। विटामिन डी थ्री की बात हो गई या फिर और कई सारा ओमेगा ओ थ्री की बात करें हम, कई सारा चीज़ें जो मल्टीविटामिन की अगर हम बात करें, कोरोना काल में भैया ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कंज्यूम हुई है, तो ये ऐसी ऐसी चीज़ें कंपनी बना रही है। तो मैंने आपको एग्जाम्पल दिए हैं, और भी कई ज़्यादा चीज़ें हैं, असेंशियल विटामिन्स हो गए, मिनरल्स हो गए, कई सारी चीज़ है जो ये कंपनी करती है। सिनकॉम की मैं बात करने जाऊँ तो सिनकॉम में बेचने की बात कोई नहीं कर रहा है और ना ही कोई करेगा और मैं भी नहीं करूँगा, नहीं बेचना चाहिए। हाँ, गिरावट आएगी, ठीक है, बारह रू साढ़े बारह रुपये से पहुँच कर साढ़े दस पे आए, हो सकता है कि नौ रुपये पर भी पहुँच जाए, गिरावट आएगी, लेकिन फिर एक लेवल पे कंसोलिडेट करेगा ये और दौड़ने के लिए तैयार हो जाएगा। यहाँ पर अगर हम देखें तो कंपनी के रेवेन्यू लगातार बढ़ रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है। ढाई सौ करोड़ की कंपनी के रेवेन्यू प्रॉफिट्स, भैया प्रॉफिट बहुत तेज़ी से इसके इंप्रूव हुए हैं, आठ करोड़, ग्यारह करोड़, चौदह करोड़, सीधा तीस करोड़। और 2022 के फाइनेंशियल ईयर में और बड़े प्रॉफिट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, अगर आपने नोटिस करी हो तो प्रमोटर यहाँ पर बड़ी क्वांटिटी खरीद रहे हैं। यहाँ पर जो लेटेस्ट अपडेट आई है सितंबर क्वार्टर की, वो अगर आपको मैं यहाँ पर दिखाऊं तो जो 41% की प्रमोटर की होल्डिंग थी वो अब 44% की हो चुकी है। 3% की होल्डिंग प्रमोटर ने एक ही क्वार्टर में खरीद ली है। तो प्रमोटर बड़ी क्वांटिटी खरीद रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि प्रमोटर को पता है कि भैया उनकी कंपनी की क्या वैल्यू है, क्या वैल्यूएशन है।
महंगे में भी खरीद रहे हैं। और अगेन मैं कहूँगा कि सिनकॉम, देखिए ये नहीं होना चाहिए कि आप एक बहुत बड़ा पैसा यहाँ पे डाल दें, उतना भी नहीं करना चाहिए। पेनी स्टॉक है तो भैया पेनी स्टॉक को पेनी स्टॉक की तरह ही ट्रीट करना चाहिए। एक बहुत बड़ा पैसा भी डालना बहुत ही रिस्की होता है किसी भी पेनी स्टॉक में। छोटा सा अमाउंट आप डाल सकते हैं यहाँ पर, बहुत बड़ा नहीं, छोटा सा, उतना अमाउंट जिसको आप पाँच छः साल के लिए खींच सके, आपको ज़रूरत ना हो, ठीक है, उतना अमाउंट आप डाल के इसको लॉन्ग टर्म के लिए कैरी कर सकते हैं। कंपनी अच्छी है, बेहतरीन है, लेकिन हाँ अगेन मैं कह देता हूँ, देखो बाद में बोलना नहीं कि यार साढ़े दस का शेयर आठ रुपये पर आ गया, क्या करूँ। नीचे के लेवल पर बाइंग के मौके बनेंगे, कंसोलिडेट हो रहा है। पहले भी हमने देखा है कि बड़ी रफ्तार के बाद लंबे समय तक कंसोलिडेट हुआ है, फिर बड़ी रफ्तार पकड़ी है, फिर लंबे समय तक कंसोलिडेट हुआ है, फिर फिर इसने तेज़ी पकड़ी है, फिर अब कंसोलिडेट हो रहा है। तो चीज़ों को समझिए इस तरीके से। और अभी नहीं खरीदने का मौका नहीं है, दस रुपये से महंगा तो मैं कभी भी खरीदने की बात नहीं करूंगा, लेकिन आठ रुपये, साढ़े आठ, नौ रुपये के आसपास बाइंग के मौके बनेंगे यहाँ पर, तो उस चीज़ों को भी यहाँ पर याद रखें। और सिनकॉम छोटा सा फार्मा शेयर है, लेकिन कंपनी जिस तरीके की प्रोडक्ट बनाती है वो डेफिनेटली हर जगह इस्तेमाल होती है, जिसकी मंदी कभी भी नहीं आने वाली है, उसकी ज़रूरत पड़ने ही वाली है। बड़ी-बड़ी फार्मा कंपनियां भी इनके क्लाइंट्स हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Syncom Formulation के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.